अगर आप भी SBI credit card पर ऑटो डेबिट डीएक्टिवेट कराना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूं कि आप उसे कैसे डीएक्टिवेट करा सकते हैं। तो काफ़ी लोगों का ये डाउट है, और अगर आप ऑटो डेबिट एक्टिवेट कराना चाहते हैं तो उस पर भी मैंने ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, उसका लिंक आपको यहाँ आई बटन में मिल जाएगा, तो आप वहाँ से देखकर ऑटो डेबिट एक्टिवेट कर सकते हैं। तो ऑटो डेबिट डीएक्टिवेट कैसे करते हैं ये बताने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूँ, आप लोग इस वीडियो को देखते हैं और चले जाते हैं। इस वीडियो के पीछे काफ़ी सारी मेहनतें होती है और हमारे चैनल पे वन थाउजेंड सब्सक्राइबर भी पूरे होने वाले हैं। तो प्लीज़ अगर आप इस चैनल पर हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आपका कोई भी डाउट हो तो आप इसे वीडियो के कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं कि आप ऑटो डेबिट डीएक्टिवेट कैसे करा सकते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले आपको गूगल ओपन कर लेना है और गूगल ओपन करके आपको सर्च करना है S B I card dot com. तो मैं यहाँ पे सर्च कर रहा हूँ S B I card dot com. जैसे ही यहाँ पे S B I card dot com search कीजिएगा, एक वेबसाइट ओपन हो जाएगा। एस बी आई कार्ड का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको स्क्रॉल करना है डाउन साइड, सबसे नीचे चले जाना है और यहाँ पे आपको नीचे मिलेगा एक ऑप्शन फॉर्म सेंट्रल का। आप यहाँ पे देख सकते हैं टर्म्स एंड कंडीशन और सिक्योरिटी के बाद फॉर्म सेंट्रल का ऑप्शन आ रहा है, तो आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही वहाँ पे क्लिक कीजिएगा, यहाँ पे बहुत सारे आपको फॉर्म मिल जाएंगे। आपको उसमें से ऑटो डेबिट डीएक्टिवेट फॉर्म को डाउनलोड करना है। उसके बाद क्या करना है मैं बताने वाला हूँ, तो आप इस वीडियो को मिस मत कीजिएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैं खोज ले रहा हूँ कि ऑटो डेबिट डीएक्टिवेट फॉर्म कहाँ पे है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सिक्योर एडवांटेज कार्ड कौन से, मतलब के वाई सी फॉर्म के नीचे, मतलब ऑटो डेबिट डीएक्टिवेशन लेटर है। तो यहाँ पे आपको इस लेटर को डाउनलोड करना है। तो यहाँ पे आपको डाउनलोड का लिंक मिलेगा, यहाँ से आपको डाउनलोड कर लेना है और जैसे ही डाउनलोड करेंगे आपको इसको प्रिंट कर लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑटो डेबिट डीएक्टिवेशन लेटर, आपको इस लेटर को भरना है और भर के आप जिसका कार्ड होल्डर है, जो कार्ड होल्डर है उसका यहाँ पे सिग्नेचर और कार्ड होल्डर नेम और यहाँ पे क्रेडिट कार्ड नंबर, नंबर जो भी फॉर्म में भरना है भर के आपको S B I card dot com का जो ऑफिस, मतलब एस बी आई कार्ड का जो स्टेप टू में, हमें यहाँ पे आप देख सकते हैं कि स्टेप टू में आपको क्या करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है कि complete the form and post it to the given address. तो आपको इस एड्रेस पे बाय कोरियर कुरियर कर देना है, मतलब पोस्ट कर देना है। और उसके सेवन टू टेन डेज के अंदर जैसे ही आपका कुरियर पहुंचता है, अब ये आपके कुरियर के स्पीड पे भी डिपेंड करता है कि कितना जल्दी आपके जो है auto debit जो है डीएक्टिवेट होगा। तो जैसे ही अब वहाँ रीच करता है, आप ट्रैक करते रहिए कि अपने कुरियर का जो ट्रैकिंग आईडी होता है ट्रैक करके, और उसके seven to eight working days के अंदर डीएक्टिवेट हो जाता है। तो कोई ज़्यादा प्रोसेस नहीं है। तो आप यहाँ से फिर देख सकते हैं और जैसे मैं बताया वैसे आप कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैंने ये भी बताया कि कैसे डीएक्टिवेट होता है। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं और आप टॉपिक भी सजेस्ट कर सकते हैं, आपको किस रिलेटेड टॉपिक चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में सजेस्ट कीजिए। फिर से मैं बोल रहा हूँ, इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वन थाउजेंड सब्सक्राइबर के हम लोग बहुत ही करीब आ चुके हैं। तो चलिए गाइज, आज की इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।